जय गौ माता दोस्तों, एक बार फिर स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल गौ अमृत कृषि दर्शन में। हाँ दोस्तों, बारिश में हम लोग गणपति जी बनाते हैं और वो गणपति जी सूखने के लिए बहुत टाइम लेती है, तो उसके लिए आप किस तरह से अपने घर में बहुत ही आसानी से बारिश के मौसम में गणपति जी सुखा सकते हैं, उसका आसान तरीका मैं आपको बताता हूँ। देखिए, हम लोगों को एक जाली ले लेना है। जाली आप किस टाइप की भी बना सकते हैं। जैसे हमने यहाँ लोहा लोहे की जाली बनाया हुआ है, तो हमने यहाँ ऊपर मूर्ति रखा हुआ है, उसके नीचे छोटी मूर्ति रखा हुआ है। इसके लिए क्यों रखा हुआ है, देखिए वो जो ऊपर जो मूर्तियाँ हैं वो उनका जो अंदर वाला भाग है ये सूखेगा। जैसे इनका जो बेस होता है, देखिए बेस के अंदर पोलापन रहता है ना, तो ये सूखने में बहुत टाइम लेता है। तो हम लोगों ने यहाँ सौ वाट का बल्ब लगा दिया है। सौ वाट के बल्ब से क्या होगा, प्रकाश के कारण थोड़ा ये सौ वाट का बल्ब ज़्यादा रोशनी देता है और थोड़ी गर्माहट पैदा करता है। तो इससे क्या होगा कि ऊपर की मूर्ति सूखते जाएगी, अंदर वाला भाग, और वही गर्माहट से नीचे वाली मूर्ति सूखते जाएगी। देखिए इस तरह से चार इंच का हमने जो नीचे गणपति जी रखे हुए, इस तरह से आप अपने घर में एली सॉरी आप अपने घर में इसको फैन के द्वारा सुखा सकते हैं, सौ वाट के बल्ब द्वारा सुखा सकते हैं, और आपको बल्क ऑर्डर है तो आप हेलोजन आदि का उपयोग करके भी मूर्ति को सुखा सकते हैं। इससे क्या होगा, मूर्तियाँ जल्दी सूख जाएगी और जो क्या फंगस वाली प्रॉब्लम आती है सबसे ज़्यादा, तो वो नहीं आएगी, क्योंकि मौसम डाउन होने के कारण जो गोबर की मूर्तियाँ हैं उसमें फंगस लग जाता है और पूरी मूर्तियाँ वाइट वाइट हो जाती है। तो इसलिए इस तरह से आप जुगाड़ कर सकते हैं, छोटे से तरीके से जुगाड़ कर सकते हैं। जिसको सौ पचास डेढ़ सौ मूर्ति बनाना हो तो ऐसा जाली लेकर वो इसका इस्तेमाल कर सकता है। और जिनके घरों में भी रूम हीटर हो तो वो रूम हीटर में भी इनको रख सकता है। याद रहे कि जब आपकी मूर्ति तीन चार दिन सूखी हो उसके बाद ही आप रूम हीटर में उसको रखिए, ठीक है, तो उससे फंगस नहीं आएगा। तो हमने इस तरह से एक देसी जुगाड़ बना दिया है जिससे कि क्या होगा कि मूर्ति में फंगस भी नहीं आएगा और मूर्ति भरे बारिश के मौसम में भी सूख जाएगी, वो भी जल्दी सूखेगी। तो इस तरह से आप भी अपने घर में इसका उपयोग कर सकते हैं।